अगर तुम्हें लगता है कि Bhagat Singh फांसी पर चढ़ने वाले व्यक्ति का नाम है तो तुम गलत हो और जाकर डूब मरो, क्योंकि Bhagat Singh फांसी पर चढ़ने वाले व्यक्ति का नाम नहीं, बल्कि Bhagat Singh एक सोच है जिसने लाखों युवाओं के मन में क्रांति ला दिया और उनको फांसी पर चढ़ने के लिए तैयार कर दिया, जिसकी वजह से अंग्रेजों की जंजीरों को, गुलामी की जंजीरों को तोड़ फेंका हिंदुस्तान ने। खूब पढ़ा होगा तुमने, दे दी हमें आजादी बिना खड़क बिना ढाल, तो पूछता है ये हिंदुस्तान कि क्यों फांसी पर चढ़ा भारत का लाल। है जवाब किसी के पास नहीं है। ये सिर्फ और सिर्फ अपने नाम रोशन करने के लिए, अपनी उपलब्धि हासिल करने के लिए ये बता दिया गया, अपना नाम इतिहास के पन्नों में छपवाने के लिए बता दिया गया कि भारत को आजादी बिना खड़क बिना ढाल के मिली, तो लाखों लोगों की कुर्बानी क्यों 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 क्यों, बताइए जरा इसको। मैं किसी भी व्यक्ति का विरोधी नहीं, लेकिन इसी देश में कोई बापू बन गया तो कोई चाचा बन गया और फांसी पर चढ़ने वाले Bhagat Singh का आरोपों का तमाशा बन गया। क्या आपको नहीं पता है कि हिंदुस्तान में Bhagat Singh को फांसी पर चढ़ने के बावजूद भी इसी देश में आजादी के बाद उनको क्रांतिकारी का दर्जा तक नहीं मिला, उन्हें आतंकवादी करार दे दिया गया। भारत की किताबों में ऐसा पढ़ाया गया, ऐसी मांग होती रही लंबे समय से Bhagat Singh को शहीद का दर्जा दिया जाए, Bhagat Singh को सम्मान का दर्जा दिया जाए। हमने तो किताबों में खूब पढ़ा शहीद Bhagat Singh, शहीद Bhagat Singh, लेकिन क्या सरकार ने कभी आधिकारिक रूप से शहीद Bhagat Singh का दर्जा उन्हें दिया? इस पर भी सस्पेंस है कि Bhagat Singh उस क्रांतिकारी या भारत की आजादी वाले व्यक्ति का नाम नहीं, बल्कि एक आतंकवादी सोच की विचारधारा वाले व्यक्ति का नाम है। क्या मजाक करते हो साहब, जिसने हमें आजादी दिलाई, जिसने अपने प्राणों की बलि दे दी, उस व्यक्ति को तुम आतंकी विचारधारा का व्यक्ति करार करते हो। मजाक करते हो साहब, अच्छा मजाक करते हो। क्या कसूर था अपने उस Bhagat Singh का जिसने अपने इस मिट्टी पर अपने खून के छींटे से पूरे देश की ज्वाला भड़का दी, क्रांति ला दी और हिंदुस्तान में जकड़ी हुई जंजीरें, यानी हिंदुस्तान के लोगों के पैरों में जकड़ी हुई गुलामी की जंजीरें तोड़कर फेंक दिया उस एक सपूत ने। Bhagat Singh ने गुलामी की जंजीरों को तोड़कर फेंक दिया, फिर भी तुमने उसे वीर सपूत का सही नाम नहीं दिया। अरे अपने नाम का तो हजारों तुमने स्थान बनाए हो, कहीं बिल्डिंग तो कहीं स्कूल तो कहीं हॉस्पिटल। क्या कभी तुमने Bhagat Singh के बारे में भी कुछ बच्चों को बताए हो? बताइए ना वो जगह, उस स्थान, उस सड़क का नाम जहां पर Bhagat Singh का नाम है। नहीं मिलेगा साहब, कहीं गिनती की एक आध जगह गलती से बन गया होगा तो बन गया होगा, लेकिन इसके अलावा कहीं कोई स्थान नहीं होगा। क्योंकि अगर Bhagat Singh के बारे में लोग जान जाएंगे तो आपको स्वीकार कौन करेगा? जिस देश में जिस देश में इतने बड़े बड़े वकील रहे हों, उस देश में Bhagat Singh की फांसी पर किसी का मुंह तक ना खुला हो, क्या जवाब दोगे आप उन्हें? है ना कमाल की बात। इसीलिए तो शायद Bhagat Singh को किताबों में गुमनाम कर दिया गया।
और जिनके दिलों में जिनके दिलों में बसती है Bhagat Singh की सोच, जिनके दिलों में बसती है Bhagat Singh की सोच, उनका एक ही कहना है, मत पूछ मेरे दिल का हाल मैं क्या हूँ, मत पूछ मेरे दिल का हाल मैं क्या हूँ, मैं Bhagat Singh का फैन हूँ और छोटा सा इंसान हूँ। देशभक्तों के दिल से, देशभक्तों के दिल से मेरी सोच जाती नहीं और गद्दारों को Bhagat Singh वाली आजादी भाती नहीं, और गद्दारों को Bhagat Singh वाली आजादी भाती नहीं। यह तो छोटा सा Bhagat Singh का परिचय था मेरे दोस्तों, यह तो Bhagat Singh का छोटा सा परिचय था। मिलूंगा मैं आपसे अगली वीडियो में Bhagat Singh की पूरी जीवन कहानी यानी उनकी पूरी हकीकत के साथ। और अगर आप में भी है देशभक्ति का जुनून तो आप इस वीडियो को कीजिए शेयर और सब्सक्राइब। और उम्मीद करता हूं मैं आपसे कि आप Bhagat Singh के बारे में जो असली वीडियो है या जो पूरी वीडियो आने वाली है आप उसे गौर से देखेंगे।